जब मैं कहता हूँ कि सह समय केंद्र सरकार खाद नहीं दे रही है तो मिर्चाई लग जाता है तो मिर्चाई लगना अच्छा है कि किसानों को जरुवत है वो दे देना अच्छा है और भाई आज तक चारलाक मेट्रिक टन के वह सकता होती है और आप एक लाग दोलाक मेट्रिक टन देते हैं तो यह तो गडबड होगा और हिंदुस्तान के सभी राजों को डिमांड के अनुसार सही समय जिला में सुनवाई नहीं होती है तो यह गंभिर मामला उठता है तो फिर अधिकारी पे करवाई होगी तो जो उचित है जो न्याय संगत है जो सम्मिधान के दाएरे में है इस तरह कोई मामला आता है तो हम प्तुरत उसको न्याय देने के लिए जिलास लेकर के मंत्राले तक को सुचनाब करते हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि बीज का जो हमारा बाटने का जो कारेकरम है वो पहले से यह त्पय किया हुआ हुआ है कि पहले और पहले पाओ तो जो लोग पहले आवेदन करते हैं उसके हिसाब से हम लोग जो हैं जिले में बीज को भेजवा देते हैं थोड़ी किलत हुई बीज गेहुं का चुकि यह क्राइसिस है जलवायू परिवरतन को लेकर के पूरे देश और दुनिया में क्राइसिस आया है उसके चलते थोड लाक मैट्रिक टन देते हैं तो यह तो गड़बढ होगा अब एक चीज बताएए जितना घशान को मिलता है सबके घर गया सेलेंडर भी तो है तो गया सेलेंडर को दिक्ट नहीं होता है खाद को कहे दिक्ट होता है तो बहुत जितना डिमांड है आप उतना खाद हम को दे सुबह से साम तक लाइन लगाते थे महंगा हो गया तब ही अब सब को मिल जा रहा है ना हम तो कहते हैं कि खाद की परकिरिया अच्छा कराओ और हिंदुस्तान के सभी राजूं को डिमांड के अनसार सही समय पे अभी हमको यूरिया की जरुवत है और यूरिया आप दीजेग है तो मिर्चाई लग जाता है तो मिर्चाई लगना अच्छा है कि किसानों को जो जरुवत है वो दे देना अच्छा है हमसे आप कोई सवाल करिएगा अगर हम उसको पूरा नहीं करेंगे तो मैं तो कहूंगा ना कि हम सुधार करेंगे हम कह रहे हैं कि खाद नहीं पूरा हैं दीजिए दीजिएगा तो कोई हल्ला करेगा यही है